Hello guys, welcome to JustFootballTalks. भाई आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा मजेदार है भाई। अगर स्पेन जीत जाती है यूरोस तो किस प्लेयर के ज्यादा हाई चांसेस है बैलन डॉर जीतने के? अगर भाई इंग्लैंड जीत जाती तो बेलिंगम क्या जीत सकता है बैलन डॉर भाई? क्योंकि according to some fans Vinicius का चांस तो खत्म हो गया, क्योंकि कोपा अमेरिका भाई वो उसका कंप्लीटली फेलियर था, वो गायब था। कोपा अमेरिका से ब्राजील विनिशियस पहले ही बाहर हो चुके हैं, तो विनिशियस का चांस तो खत्म हो गया है। किस प्लेयर के कितने चांसेस है बैलन डॉर जीतने के भाई, बात करते हैं, डिस्कस करते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखना भाई, आप अपने thoughts after watching this video अच्छे से वीडियो को एंड तक जरूर देखना भाई, बहुत मजा आने वाला है। अपने थॉट्स जरूर रखना भाई, बहुत मजा आता है भाई ऐसे टॉपिक्स पर आपके कमेंट्स पढ़ने में भाई। But before starting this video भाई, वीडियो को लाइक आई होप आपने ऑलरेडी कर दिया होगा भाई, सिर्फ एक सेकंड लगेगा भाई, दबा दो यार, अगर नहीं दबाया बहुत ज्यादा हेल्प मिलती है। स्टार्ट करते हैं जूड बेलिंगम से। जूड विक्टर विलियम बेलिंगम भाई 48 गेम्स अपना with Real Madrid plus England भाई, यूरोस के जो मैचेस चल रहे हैं भाई, 48 गेम्स 25 गोल बेलिंगम ने ठोके विद 13 असिस्ट। पता है कितने बड़े नंबर्स है, कितने एक्स्ट्राऑर्डिनरी नंबर्स है भाई एज अ मिडफील्डर। 48 गेम्स में 38 का जी है भाई। जूड बेलिंगम का सबसे ज्यादा गोल कंट्रीब्यूशन है फॉर रियल मैड्रिड, ये बहुत बड़ी बात है एज अ मिडफील्डर। सिर्फ 20 साल का था भाई। La Liga winner, UCL winner, super cup winner, Copa trophy, golden boy award, La Liga player of the season भाई, UCL young player of the season, second top scorer of Real Madrid भाई। सबसे ज्यादा man of the match award किसको मिले हैं? बेलिंगम को। 7 बार विनिंग गोल्स निकाल के दिए फॉर रियल मैड्रिड भाई। 7 बार जो स्लोवाकिया के साथ राउंड ऑफ 16 में जो इंग्लैंड को भी करके दिया था वो बाइसाइकिल गोल 7 बार दिए भाई, 7 मैच विनिंग गोल्स भाई। Most UCL assist for Real Madrid भाई। बंदा मतलब बंदा गोल भी ठोकता है, चांसेस भी क्रिएट करता है। 2 बार एल क्लासिको हुआ है भाई दिस सीजन बेलिंगम के अपने डेब्यू सीजन में। दोनों भाई बहुत बड़ा मैच होता है एल क्लासिको, पूरी दुनिया में बहुत बड़ा मैच होता है फुटबॉल वर्ल्ड में भाई। दोनों मैचेस में, दोनों एल क्लासिको में भाई 2 लेट विनर्स ठोके हैं। ला लीगा का भाई third highest top scorer as a midfielder, बहुत बड़े एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नंबर्स हैं। पहली पोजीशन पे जो है वो स्ट्राइकर है, सेकंड पोजीशन पे जो है वो स्ट्राइकर एक्सपेक्टेड था, बट एज अ मिडफील्डर अपने डेब्यू सीजन में ये बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज है भाई। ठीक है भाई, ये तो हो गया रियल मैड्रिड। अब आते हैं यूरोज में विद इंग्लैंड क्या कर रहा है इतने बड़े यूरोज में 2024 भाई। याद रखना, मैं जो आपको स्टार्स बता रहा हूं ना, मैं ये मैं सिर्फ इंग्लैंड का नहीं बता रहा हूं, पूरे यूरोज में 2024 में बेलिंगम का क्या रोल था, क्या इंपैक्ट था आपके सामने है मेरे भाई। यूरोज में सबसे ज्यादा ड्रिबल्स किसके भाई आफ्टर एम्बापे, जूड बेलिंगम के। और याद रखना अभी जूड बेलिंगम के पास एक और मैच पड़ा, फाइनल पड़ा है, इजीली होपफुली ये स्टार्ट भी उसका हो जाएगा भाई। सबसे ज्यादा डुअल्स बेलिंगम ने जीते हैं, यूरोज की बात कर रहा हूं, नॉट इंग्लैंड भाई। सबसे ज्यादा ग्राउंड डुअल्स बेलिंगम के, सबसे ज्यादा फाउल किसने जीते, बेलिंगम ने। 1 game winner round of 16 में नॉकआउट मैच में कौन खड़ा था फॉर इंग्लैंड, जूड बेलिंगम भाई। Joint most man of the match awards Euros 2024 में भाई किसके? जूड बेलिंगम के। ध्यान में रखना, इंग्लैंड की बात नहीं कर रहा, पूरे यूरोस पूरे टूर्नामेंट की बात कर रहा हूं भाई। ये था जूड बेलिंगम, क्लियरली दिख रहा है भाई कितना बड़ा इंपैक्ट था, कितना बड़ा इन्फ्लुएंशियल प्लेयर था फॉर रियल मैड्रिड, कितना मैंने दिख रहा है इसके स्टैट्स इसको बैक कर रहे हैं फॉर बैलन डॉर। ठीक है भाई, अगर आप मैं आपको लेटेस्ट मैं आपको अगर लेटेस्ट बैलन डॉर की रैंकिंग दिखाऊं भाई, जूड बेलिंगम करंटली अभी फर्स्ट पे चल रहा है, second Vinicius Junior, third Kylian Mbappe, fourth पर है Rodri. Rodri वो भाई जिसका नाम आगे बहुत ज्यादा आ रहा है, अगर स्पेन जीत जाती है तो भाई क्या बैलन डॉर Rodri को जीतना चाहिए, उखाड़ना चाहिए, मिलना चाहिए? अगर स्पेन जीत जाती है यूरोस, अगर Rodri जीत जाता है स्पेन के साथ यूरोस, तो क्या बैलन डॉर Rodri का होना चाहिए? देखो भाई एक चीज तो क्लियर है भाई, ये चीज मैं पहले भी रख चुका हूं क्योंकि ये चीज बहुत ज्यादा आगे आ रही है फॉर Rodri भाई, क्योंकि Rodri डिजर्व करता है स्पेन के साथ। क्यों भाई? अगर स्पेन जीत जाती है यूरोस, क्यों क्यों Rodri डिजर्व करता है? क्योंकि Rodri स्पेन का सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ये, ये चीज मैं बिल्कुल भी मानता नहीं हूं भाई, ये चीज मैं बिल्कुल भी नहीं मानता हूं। हाँ, one of the most important player है, था और रहेगा, जिस हिसाब का वो टैलेंट है, जिस हिसाब के पास उसके पास एक्सपीरियंस है भाई, वो बहुत बड़ी चीज है। बट ये चीज गलत है भाई, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है फॉर स्पेन। नहीं, देखो सुनो सुनो देखो एक चीज मैं यहाँ पे एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ, आपके थॉट्स, आपका पर्सपेक्टिव मेरे से कंप्लीटली डिफरेंट हो सकता है भाई, इसलिए मैं चाहता हूँ आप अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर रखना भाई, बहुत मजा आएगा भाई डिस्कस करते हो ये चीज को भाई, बहुत बड़ा टॉपिक है भाई, बैलन डॉर कौन जीतने वाला है दिस सीजन। देखो भाई, देखो सुनो सुनो, मेरे हिसाब से one of the most important player है स्पेन का Rodri भाई, क्योंकि और भी प्लेयर्स हैं जो उखाड़ रहे, सही में उखाड़ रहे फॉर स्पेन। सबसे सबसे पहला जो मेरे दिमाग में आता है फैबियन रुइज भाई, भाई यमाल, यमाल, निको विलियम्स, और जिसको शायद उतना क्रेडिट शायद नहीं, उसका नाम इतना आगे नहीं होता भाई, I don't know why. Cucurella, one of the best full back of Euros 2024, कौन भाई? कुकुरेला विद कार्वाहाल भाई, ये one of the main players हैं स्पेन के, सबका रोल है स्पेन भाई। स्पेन ना, स्पेन फाइनल में क्यों है? स्पेन की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ ही है यार, किसी एक बंदे पे डिपेंडेंट नहीं है, किसी एक बंदे के कंधे पे बैठ के फाइनल में नहीं पहुंचे भाई, सबका एक कुछ ना कुछ रोल है और सब अपना रोल, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रहे हैं। ठीक है भाई, अब आते हैं भाई कि Rodri ने, देखो Rodri दिस सीजन, देखो प्रीमियर लीग विनर है, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा कंपटीशन है भाई, प्रीमियर लीग विनर है, most consistent player of Manchester City आप बोल सकते हो भाई, सबसे ज्यादा क्रूशियल भी बोल सकते हो for Manchester City, crucial winning goals निकाल के दिए this season for Manchester City as CDM भाई, इस चीज को ध्यान में रखना पड़ेगा। सुपर कप विनर है, बहुत बड़ी चीज है भाई, बहुत बड़ी चीज है। ठीक है ठीक है, सुनो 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 सुनो, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या खड़ा होता है एट द एंड, अगर स्पेन यूरोस जीतती है क्या Rodri ballon d'Or उखाड़ सकता है? देखो भाई इधर मैं दो चीजें आपके सामने रखता हूं भाई, अगर मैं बेलिंगम और अगर मैं Rodri को अगर मैं ट्रॉफी से अगर मैं कंपेयर करूं कहीं ना कहीं, देखो देखो Rodri ने लीग उखाड़ी है, बेलिंगम ने अपनी लीग उखाड़ी है, ठीक है भाई ठीक है।
Bellingham के पास यूसीएल है, रॉड्री के पास अगर लेट्स से मान लेते हैं रॉड्री जीत गया स्पेन के साथ यूरोस, तो यूरोज है इसके पास, अगर उधर यूसीएल है तो इधर भी यूरोज है। कंट्रीब्यूशन की अगर बात करूं भाई, स्टैट्स की बात करूं, नंबर्स की बात करूं, डेफिनेटली भाई बेलिंगम के बहुत ज्यादा इंप्रूव नंबर्स, वो थोड़ा आगे खेलता है, वो सीडीएम नहीं है just like Rodri. But main चीज क्या खड़ी होती है, हर फैन जो खड़ी करता है भाई, इंटरनेशनल ट्रॉफी की वेटेज बहुत ज्यादा होती है भाई, तो उसको आपको कंसीडर करना पड़ेगा। रॉड्री अगर यूरोस जीत रहा है और उसके पास अगर यूसीएल है तो ये सेम चीज नहीं है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया पॉइंट है भाई। बट अब आप ही जो जो फैंस ये सोचते हैं कि भाई यूरो जीत गया तो रॉड्री डिजर्व करता है बैलन डॉर, देखो रॉड्री मेरा कोई, मैं उसको हेट नहीं करता हूँ भाई, मैं जस्ट मैं अपने थॉट रख, अपने थॉट्स रख रहा हूँ, अपना ओपिनियन रख रहा हूँ। अगर स्पेन जीत जाती है, स्पेन जीत जाती है यूरोज, तो कार्वाहाल क्यों नहीं? इफ अगर भाई स्पेन जीत जाती है यूरोस 2024 तो कार्वाहाल क्यों नहीं मेरे भाई? लालीगा विनर है, यूसीएल विनर है, यूरोस मान लेते हैं जीत गई भाई विद विद स्पेन, अगर कार्वाहाल जीत गया भाई यूरोस 2024 विनर है, सुपर कप विनर है, तो भाई कार्वाहाल का नाम क्यों आगे नहीं आ रहा? इस लॉजिक से क्यों आगे नहीं आ रहा भाई? अगर आप बोल रहे हो भाई रॉड्री मोस्ट कंसिस्टेंट प्लेयर था मैनचेस्टर सिटी का, तो शायद आप अगर इस चीज को कोई अगर इस चीज को डिनाई करता भाई, ग्लूटेन फ्री कार्वाहाल कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट था फॉर रियल मैड्रिड भाई, ये शायद जिसने देखा होगा ना वो क्वेश्चन नहीं उठाएगा, वो क्वेश्चन इतना सा भी नहीं उठाएगा भाई। इसका मैं प्राइम एग्जांपल देता हूं भाई आपको मैं, Bayern Munich versus Real Madrid first leg भाई, जब लूकस वास्केज ने स्टार्ट किया था भाई, दोनों के दोनों गोल्स कहां से आए थे? उसी विंग से आए थे भाई, वहां से रियल मैड्रिड खुलते हुए दिख रही थी। बट सेकंड लेग में जब कार्वाहाल वापस आ गया था, सेकंड जो अवेलेबल था फॉर सेकंड लेग भाई, पूरा मैच चेंज हो गया था, पूरा मैच भाई। जो इंपैक्ट कार्वाहाल का था this season as a right back for Real Madrid consistent basis पर, तो कार्वाहाल का नाम क्यों नहीं? नाउ भाई देखो व्हाट आई फील, अगर स्पेन जीत जाती है, स्पेन सही में जीत जाती है यूरोस, तो भाई आई स्टिल थिंक, ये मेरा ओपिनियन है भाई, आपका कंप्लीटली डिफरेंट हो सकता है, ये मेरा ओपिनियन है भाई, I still think Rodri top three में फिनिश करेगा, बट मुझे नहीं लगता रॉड्री बैलन डॉर उखाड़ पाएगा, मुझे नहीं लगता, ये मेरा ओपिनियन है, आप अपने थॉट्स जरूर देना भाई, मुझे नहीं लगता। डेफिनेटली भाई टॉप थ्री में मेरे ख्याल से फिनिश कर जाएंगे रॉड्री, बट जीत तो है मुझे नहीं दिख रहे भाई। आपका ओपिनियन अगर है तो आप अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर देना भाई, आपको क्यों लगता है रॉड्री जीत सकता है अगर स्पेन जीत जाती है विद यूरोस, ठीक है भाई, व्हाई नॉट कार्वाहाल अगर रॉड्री, अगर स्पेन जीतती है, ठीक है भाई, ठीक है। नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट प्लेयर कौन भाई? Vinicius Junior, the man who scored भाई इन टू यूसीएल फाइनल्स भाई लगातार in versus Liverpool and versus Dortmund भाई, ये होता है बिग मैच प्लेयर, ये होता है भाई बड़ा प्लेयर, बड़ा प्लेयर। और ये चीज सुन के कई फैंस बोलेंगे भाई आपका बड़ा प्लेयर कोपा अमेरिका में कहां गायब था, आपका बड़ा प्लेयर ब्राजील में कहां गायब था, वो बंदा कहां गायब था भाई, इतना बड़ा प्लेयर है तो। लुक here, बड़ा प्लेयर, बड़ा प्लेयर विनीशियस जूनियर को क्यों बोला जाता है भाई? विनीशियस जूनियर भाई 22 गेम्स 12 असिस्ट यूसीएल के नॉकआउट स्टेज में। वहीं पे मेसी भाई फॉर एग्जांपल भाई देखो ये चीज ना मैं आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूं, क्योंकि ये चीज मुझे पता है कमेंट सेक्शन में आते हैं कुछ फैंस की भाई मेसी को अगर तुम इस पर्टिकुलर स्टार्ट में कंपेयर कर रहे हो विनीशियस जूनियर से तो ये भी देखो, तो वो भी देखो, तो मेसी की ये चीज देखो, मेसी के बैलन डॉर देखो, मेसी ने वर्ल्ड कप के गोल्स देखो, मेसी की ये देखो, नहीं नहीं यार, मेरा इसमें बिल्कुल भी इतना सा भी इंटेंशन नहीं है मैं कंपेयर कर रहा हूं दोनों प्लेयर्स को भाई, सवाल ही पैदा नहीं होता। मेसी वहां है तो विनीशियस अभी कुछ भी नहीं है भाई। मैं जस्ट एक पर्टिकुलर आपको एक चीज दिखा रहा हूं, बड़ा प्लेयर नॉकआउट स्टेज में देखो भाई ये चीज आपके सामने है। मेसी 77 गेम्स 12 असिस्ट है यूसीएल के नॉकआउट स्टेजेस में, आप समझ लो। मैं आपको एक मैं आपको सिर्फ इधर विनीशियस पे हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूं भाई, मेसी को भूल जाओ। पचपन कम 55 कम मैचेस में भाई इस बंदे ने 12 असिस्ट, इसने इक्वल कर दिया रिकॉर्ड नॉकआउट स्टेज में भाई। नॉकआउट स्टेज में सबसे बड़े सबसे बड़े लेवल पे या सबसे ज्यादा प्रेशर होता है क्लब क्लब फुटबॉल में भाई, बहुत बड़ी चीज है यार, ये बहुत ज्यादा बड़ी चीज है। एंड दिस सीजन भाई यूसीएल में सबसे ज्यादा गोल्स एंड सबसे ज्यादा जॉइंट असिस्ट, सबसे ज्यादा गोल्स एंड सबसे ज्यादा जॉइंट असिस्ट किसके हैं? विनीशियस जूनियर के भाई। देखो सुनो, यूसीएल राउंड ऑफ 16 नॉकआउट स्टेज में दिस सीजन की बात करो, छोड़ दो 22 मैच छोड़ दो, वो छोड़ दो भाई। राउंड ऑफ 16 में वर्सेस लाइप्जिग एक गोल, क्वार्टर फाइनल्स में दोनों मैचेस में वर्सेस सिटी दो असिस्ट, सेमीफाइनल में दो गोल वर्सेस बायर्न म्यूनिख भाई, फाइनल में एक गोल वर्सेस डॉर्टमुंड भाई। ये होता है बड़ा प्लेयर, ये इसको बोलते हैं बड़ा इंपैक्ट, ये होता है बड़ा इंपैक्ट भाई। He was born to play on the biggest stage. बाकी भाई देखो यार, इस, देखो ये क्वेश्चन बार बार उठाया जाएगा भाई, विनीशियस जूनियर गायब था फॉर कोपा अमेरिका, विनीशियस जूनियर बहुत ही बेकार था फॉर ब्राजील, जब उसकी जरूरत थी तो आपका बड़ा प्लेयर कहां गायब था भाई। देखो मेरे हिसाब से मैं ये चीज पहले भी शायद बोल चुका हूं, अकेला प्लेयर अपने दम पर मैच नहीं पलट सकता, टूर्नामेंट नहीं जीत सकता, कोपा अमेरिका नहीं उखाड़ सकता, कोई सी भी ट्रॉफी हो, आप टूर्नामेंट अकेले एक किसी प्लेयर पे, एक प्लेयर के भरोसे पे नहीं जीत सकते। और इसका बहुत तगड़ा स्टेटमेंट बहुत तगड़ी तरीके से रखा है भाई इसको एगुएरो ने, एगुएरो ने बहुत प्यारी तरीके से रखा है भाई। He needs a good team भाई, बहुत एवरेज है भाई। देखो यार ये चीज सबको दिखती है यार, इसमें आंखें खोल के देखोगे, हेट हटा के देखोगे, अच्छे से फोटो एक बार देखोगे ना सही तरीके से, दिखता है ब्राजील बहुत डाउन है, दिखता है, ये एगुएरो भी बोल रहा है ब्राजील डाउन है, प्लेयर्स एवरेज है, सिस्टम एवरेज है, क्वालिटी एवरेज है, कोच एवरेज, कोच बहुत ज्यादा है भाई, ये चीजें दिख रही हैं, इसमें कुछ अलग बात नहीं कर रहा हूं मैं इधर। ही नीड्स सपोर्ट भाई, बाईस तेईस साल का है भाई, he needs support, he needs a good team, you can make a difference भाई, but let's not be foolish, you need a team भाई जो दिखता है फुटबॉल, आंखें खोल के देखोगे ये चीजें दिखती हैं, ठीक है भाई। दैट्स ऑल, दैट्स ऑल भाई। देखो अब मेरा ओपिनियन क्या है, अब मेरा क्या ओपिनियन भाई इस वीडियो का, इस रिजल्ट क्या है, कंक्लूजन क्या है, कौन जीतते हुए दिख रहा है, किसके साथ हाई चांसेस है। अगर देखो सिंपल क्लियर है, मुझे विनीशियस जूनियर बैलन डॉर जीतते हुए दिख रहा है। बहुत सारी बहुत सारी क्राइटेरियाज होते हैं भाई, मैं आपके सामने अपना सिर्फ अब एक आ, बता रहा हूं मुझे कौन जीतते हुए दिख रहा है भाई, आप अपने थॉट्स जरूर रखना भाई। सेकंड चीज क्या, कंडीशन क्या, अगर अगर इंग्लैंड जीत जाती है तो तब आपको कौन लग रहा है? तब मुझे लग रहा है भाई अपना जूड बेलिंगम के कुछ ज्यादा ही अच्छे खासे चांसेस हो जाएंगे, तब मुझे शायद मैं कह सकता हूं जूड बेलिंगम दिख रहा है जीतते हुए अगर इंग्लैंड जीत जाती है। बट अगर स्पेन जीतती है तो कौन? तो बेलिंगम, विनिशियस या Rodri? Bellingham फाइनल भाई मुझे नहीं पता, मुझे शायद लग रहा है, मुझे तब भी लग रहा है अगर स्पेन जीत जाती है यूरोस तब भी मुझे लग रहा है विनीशियस जूनियर बैलन डॉर उखाड़ लेगा। That's all for this video भाई। आप अपने थॉट्स, अब आफ्टर वाचिंग दिस वीडियो आपके क्या थॉट्स है भाई कमेंट सेक्शन में जरूर रखना। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड आपको कौन आते हुए दिख रहा है भाई बैलन डॉर की रैंकिंग में, बैलन डॉर में आपको कौन जीतते हुए दिख रहा है? That's all for this video भाई। थॉट्स जरूर रखना, वीडियो को लाइक नहीं किया जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर देना भाई। और मैं सही में मैं बता रहा हूँ, ये मेरा एक न्यूट्रल ओपिनियन है, मैं एक रियल मैड्रिड फैन हूँ, सिर्फ इसलिए नहीं रख रहा हूँ। अगर आप मुझे थोड़े टाइम से भी देख रहे हो आपको पता होगा भाई मैं बिल्कुल भी ये बायसनेस ये नहीं करता, मैं ये बायस, ये रिसेंसी बायस, ये सब चीज़ें मेरे नहीं है भाई, मेरे कंटेंट में ये चीज़ें नहीं है। That's all for this video. Channel को सब्सक्राइब करना, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। See you very soon, thank you.